इसकार में महादेव जी बात करा हूँ हलो हाँ बताईए आपके आवस में सुन रहा हूँ हाँ हाँ उम्रे बताईए है हाँ समस्या बताईए आपकी आपकी कोट के चल रही है हाँ आप आप नेटवर्क एरिया में आके बात करें क्योंकि मैं सुनने में तरह दिक्तत हो रही है हाँ थोड़ी से प्लियर आ रही है बताईए आपके आवाज आपके उम्र क्या है सदूसत्का जन्मा है आपका पसंदिदा कोई भी एक कलर बताईए आप लाल कलर अभी में दिपक आचारी जी से रिक्वेस्ट करता हूं उनके आप हल बताईए जी पिलकुल जबी बी ऐसा कोई हमारे पास कॉल आता है कि जिसमें कोट के चहरी का कोई चक्कर है हर मनуш्य इससे भागता है कि उसके पास कोई कोई किट कर चकर ना आए पहले तो मैं आपको एक सुझाव दूँगा कि आपको क्या करना है अपने वकील से सुझाव लेते रह इसके लिए आपको इक मैं सरल्सा उपाय बता रहा हूं आपने क्या करना है मंगलवार के दिर आपको चाहिए के तीन पत्ते लेकर के तीन पत्ते बर्गत के लें उनको धो करके उनपर संधूर लगा करके हनुमान जी को अर्पित करें और एक सरलसा उपाई आपको और बता रहा हूँ कि जब भी आप घर से कोट के चकर के लिए निकलें तो अपने से वार करके अपने से घुमा करके थोड़ा सा धूद जरूर किसी ना किसी पौधे में डाल दें ताकि जो भी आपके उपर समस्या है उसका अंत हो जाए मेरी कारी काम नहीं बनता तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं देखिए कई बर क्या होता है किसी भी ग्रह की महादशा की वज़ा से या आपके वास्तू की वज़ा से या कोई ग्रह जब दूशीत होता है तब हमें इस प्रकार की समस्यां से जूजना पड़ता है देखिए कभी- बहुत शक्ती है हम अपनी हर समस्या हर भादा को दूर कर सकते हैं एक शलो कहा गया है चलती चाकी देखकर दिया कबीरा रोए दो पाटन के बीच में साबत बचाना कोई देखिए जो ये मनुष्य जीवन है इसमें हर इंसान कोई इसा नहीं है जिसको समस्या नहा हो तो आप अपनी समस्या का समधान हम से पा सकते हैं आपको एजटी नंबर मिलाना है